वेलकम बेक्टो चाइनल मैप प्रक्ट्रीज के इस स्रीज में आज हम बात करेंगे ब्लैप सी के बारे में इस वीडियो में आप जानेंगे ब्लैक सी के राउंड कौन-कौन सी कंट्री है कुछ इनपॉर्टन सी के बारे में žैसे कि सी ओप मरमरा एजोब सी और कुछ एस्टेट के बारे में जैसे कि डांडेलस एस्टेट बॉसफोरस एस्टेट एस्टेट ओफ कर्च तो चलिए सुरू करते हैं आज का वीडियो ब्लैक सी के राउंड टोटल 6 कंट्री है clockwise direction में देखते हैं सबसे पहले यहाँ पर यूक्रेण रसिया यह रसिया का बांडरी है यूक्रेण के साथ यह भी रसिया का बांडरी है फिर जॉर्जिया दें टर्की बुल्गारिया और रोमानिया यह जो इलाका देख रहा है यह भी यूक्रेण का इलाका है यहाँ पर आपको Sea of Ajobs मिलेगा यहाँ पर एक important estate है जिसको estate of Karch बोलते हैं Black Sea और Asian Sea यानि Mediterranean Sea को connect करने वाली जो C है वो है Sea of Marmara और यहाँ पर भी एक छोड़ा सा estate है इसको बोलते हैं Boss Forest Estate और Asian Sea और Sea of Marmara को जो connect करती है उसको बोलते हैं Dardanus Estate ठीक है तो आगे देखते हैं एक एक करके सारे Sea और State के बारे में सबसे पहले स्टार्ट करते हैं उपर से उपर में हमारा था Sea of Ajobs Sea of Ajobs मेली दो कंट्री के बीच में है एक रसिया और दूसरा यूक्रेयन और यह जो आप इलाका देख रहे हैं यह क्रीमिया है जिस पर रसिया का अधिकार है और यह Sea of Ajobs और Black Sea को जो करनेक्ट करता है उसको State of Karch बोलते हैं यहाँ पर में आपको टोगनारोग गल्फ मिलेगा जो की रसिया के साइड में हैं और यहाँ पर यह जो आप देख रहे हैं थोड़ा आगे तक निकला हुआ हो उसको Speed बोलते हैं इस पिक्चर में देखिए आप यह mainland है और यह समुंदरी सीमा है जिसका land थोड़ा आगे तक निकला हुआ है इसी को बोलते हैं Speed और यही है अराबत Speed यह करीब 70 माइल्स लंबा है और दुनिया का सबसे बड़ा Speed यही है अराबत Speed जो की Sea of Ajobs में है इस मैप को ध्यान से देखिए मैं पहले बताया कि आपको पहले Sea of Ajobs मिलेगा फिर Black Sea और यहाँ पर Sea of Marmara Sea of Marmara और फिर Aegean Sea Sea of Marmara और Black Sea को जो कनेक्ट करती है यहाँ पर देखेंगे छोटा सा एक State है उसको बोलते हैं Boss Forest State इस मैप के माधियम से समझते हैं यह Turkey है यह Istanbul सहर है और इसी के बीच में यानि Black Sea और Sea of Marmara को जो कनेक्ट करती है उसको Boss Forest State बोलते हैं यह द्यान रखना यहाँ पर Boss Forest State पूरा का पूरा सिप टर्की में हैं Sea of Marmara भी टर्की में है और यहाँ पर Dandellas State जो की Aegean Sea और Sea of Marmara को कनेक्ट करती है उसे बोलते हैं Dandellas State यह तीनों भी टर्की में है टर्की का जो यह भाग देख रहे हैं यह Asia में आता है और यह जो भाग देख रहे हैं यह यूरोप में आता है यह Boss Forest State यह देखिए यहाँ से Sea of Marmara है और Sea of Marmara से एक छोटी सी State पास हो रही है इसी को हम बोलते हैं Boss Forest State तो question ऐसा पुछा जा सकता है कि Black Sea और Sea of Marmara को बीच में कौन सी State उसे connect करती है तो है Boss Forest State यह है Dandellas State Dandellas State connect करती है Aegean Sea को और Sea of Marmara को कभी-कभी ऐसा भी question पूछा जा सकता है कि Mediterranean Sea और Sea of Marmara को कौन सी State connect करती है तो उसका एंसर होगा Dandellas State question ऐसा ही पूछा जा सकता है कि Mediterranean Sea और Black Sea को कौन सी Sea connect करती है तो उसका option होगा Sea of Marmara Black Sea में कुछ important नदी भी गिरती है जैसे कि Danube, Deniper, Southern Bug, Denister, Don, Kuban, Ravani, and Kijilmark यूक्रेन से डिनाइपर नदी Black Sea में आके गिरती है डॉन नदी जो की रस्या की काफी important नदी है वह भी Black Sea में आके गिरती है लोकिली वह बड़ी नदी है वह भी Black Sea में आके गिरती है और Denister River भी यही Black Sea में आके गिरती है अब इसे याद कैसे करें तो कि Black Sea के राउंड टोटल 6 कंट्री है तो उसका एक ट्रिक है यह ट्रिक आप ऐसे बना सकते हैं UK रस्या गया तो बोर्ड हो गया तो यहाँ पर UK मिन्स यूक्रे पॉस्चन ऐसा भी आ सकता है कि आपको क्लॉक्वाइट आएक्शन में इस कंट्री को आरेंज करना है तो वह भी आपको पता होना चाहिए कैसे तो यूक्रेन रसिया जॉर्जिया तर्की बुल्गारिया और रोमानिया अब जो भी कंट्री है Black Sea के राउंड उनके कैपिटल और करेंसी को जानते हैं यूक्रेन की कैपिटल कीव है और वहां की करेंसी यूक्रेनियन हर्विनिया है रसिया की कैपिटल मॉस्को और वहां की करेंसी रूबल जॉर्जिया की कैपिटल टिबिल्सी और वहां की करेंसी लारी तर्की की कैपिटल अंकारा और करेंसी तर्कि उनके capital और currency कभी कभी question ऐसा आता है कि आपको north to south arrangement करना होता है और वहाँ पर option देर दिये होंगे इस type से तो आपको ऐसे याद रखना है सबसे पहले आएगा टेगा नोर गल्फ, फिर sea of azule, फिर estate of karch, फिर black sea, फिर बॉस्पोरस estate, फिर sea of marmara, फिर dandellas estate, तो एक वर map की साहता से समस्ते हैं, यह है है हमारा प्यारा भारत, यहाँ से आप north west की दिशा में जाएंगे, तो यहाँ पर आपको black sea मिलेगा, इसको मैं थ्रुआ सा जून करता हूं, black sea के राउंड आप देख सकते हैं, यूक्रेयन, रसिया, रसिया का यह वागए, क्योंकि यूक्रेयन का जो border Russia, यह यहाँ तक है, यह दियान रखी का क्रीमिया अब Russia के अंडर में है, यहाँ पर Georgia, Turkey, यहाँ पर Istanbul है, यह जो यहाँ तक एरिया है, यह Asia में आता है, और यह जो एरिया है, यूरोप का भाग है, फिर यहाँ बुल्गारिया, और यहाँ से रोमानिया, अब मैं आपको बत गल्फ यहां पर वह इस्पीट है इसी को अरावर्ट स्पीट बोलते हैं यह देखें कितना लंबा है यह 70 माल्स के लॉंग यह लंबा इस्पीट है जो दुनिया का सबसे बड़ा है फिर यहां पर देखेंगे कर्च एस्टेट है जो कि इस सहर के नाम पर इसका नाम रखा गया तमान बेबी यहीं पर है इसको भी आप याद कर सकते हैं फिर यहां से नीचे जाएंगे तो में ब्लैक सी आप पने ज़र आएगा यहां पर इस्तामबूल है और इस्तामबूल से चोटी सी एस्टेट पास हुई है जिसको बॉस्ट फोरस एस्टेट बोलते हैं जो की कनेक्ट करती है ब्लैक सी को और सी ओप मरमरा को देहें दिखिए यह Sea of Marmara है यहां से फिर Sea of Marmara connect करती है एजियनसी को और यहां पे ही है डांडेलस एस्टेट यह देखें डांडेलस एस्टेट तो अगर किसी को अट्लांटिक ओसियन से ब्लैक सी में जाना है तो यहां से वो connect होते हुए जी व्लार्टर जो एस्टेट है वहां से connected होते हुए यह Mediterranean Sea में आएगा Mediterranean Sea से फिर Sea of Marmara में आएगा और फिर यहां से ब्लैक सी और फिर Russia में यह सारा समान पहुंच सकता है दिस्क्रिप्शन बहुत से मिल जागा चाने तो आप उसको देख सकते हैं आने वाले वीडियो में हम कुछ और सी के बारे में बताएंगे थैंक्स पर वाकिन को कि अगर कि अगर कि अगर कि